अनोकी आवाज में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ पूर वीराए प्रदेश की मोहन सरकार ने सरकारी कर्मचारी अधिकारियों को दिपावली का बड़ा ताफा दिया है राजिसरकार ने प्रदेश के कर्मचारियों अधिकारियों के महंगाई भते में 4 पीजदी का इसाफा कर दिया है मुखमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इसका अलान कर दिया है प्रदेश के कर्मचारियों को 50 पीजदी महंगाई भते का लाब दिया जाएगा पिछले समा की महगाई भदे किराश स्री एरियर के रूप में कर्मचारी को दी जाएगी मुखमंत्रे मोखन यादव ने कर्मचारी यों को दीपावली की बढ़ाई देते हुए कहा मुक्रमंत्रे ने कहा कि प्रदेस के करमचारियों को अभी 402 प्रतिश्ट महगाई भत्ता इशाए के सभी क्रमचारी संगटनों की लेकर प्रदाषुन किया था और तालबंदी डिताप ने थी था इसके पहले प्रदेस सरकार ने लोकसभा चुनाव की आचार सहीता लागो होने से पहले कर्मचारियों का चार फिस्दी महगाई भत्ता बढ़ाय था जुसके बाद यह बढ़कर 46 फिस्दी हो गया था इस महगाई भत्ते की दर एक जुलाई 2023 से 46 फिस्दी की गई थी मेरे मद्देश के सभी अधिकारी कर्मचारी बंधों दिपावली के पावन पर पर आप सबको मंगल कामना बधाई रासरकार ने निड़ने किया है कि हमारे अपने सभी अधिकारी कर्मचारीयों का जो महगाई भत्ता है उसको भी बढ़ाने का निड़ने हमारे दवरा लिया गया है मेरी अपने और सबको बढ़ाई खासकर इसकी बढ़ाई डबल तब हो जाती है जब दीपावली भी है और इस अवसरवर मद्देश की स्थापना दिवस का कारी करन दी एक नॉमबर मद्देश के कठन की पहली तारिख जो 1956 में एक नहीं प्रदेश का आकार साकार जना चाहूंगा आप सब लगातार अपनी लगन मेहनत अपने सकारात्मक सोच के कारण से अपनी पुरे देश के सभी अधिकारी कर्मचारी वर्ग में एक विशेस पहचान रखते हैं इस नाते से सरकार का उत्तरदाइद वह कि आपके हितों का भी दिखान रखे मैं बताना अब सभी सास की सेवकों को एक जनवरी दोजार चोईस को महंगाई पत्ता पचास प्रतिसत की दर से दिया जाएगा आज हमारा अक्टूबर चल रहा है लेकिन हम आप सबको एक जनवरी से देंगे मेरी अपनी और से एक बार आप सबको बोना बदाई देश दुनिया और अपने आसपास के अने खबरों को देखने के लिए जुड़े रही है अनों की आवास के साथ